हलो दोस्तों यदि आप ट्रेन सफर करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अपनी टिकट या काउंटर टिकट जो हम लेते हैं काउंटर पर जाके उसको कैसे कैंसल कर सकते हैं और यदि आपने अभी तक मेरे चैनल लीजिए तो चली सुरू करते हैं तो इसके लिए आपको IRCTC.co.in पर जाना है उसके बाद राइट टोप साइड में जो यूजर टाइप का जो आइकन दिख रहा है जो मैं अभी राउंड करके जो दिखाया है उस पर आपको लोगिन करना है अपने क्रेडिंस जालने हैं य उसमें कैंसल टिकट को अप्शन आएगा जिसमें दो तरह की टिकट कैंसल करने का ओप्शन दिये जाएगा इटिकट और काउंटर टिकट यह आपके पास काउंटर टिकट है तो आप काउंटर टिकट पर क्लिक किजिए और यह आपने आपके पास इटिकट कैंसल करना है त आप e-ticket पे क्लिक किजिए जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरी जनरी डेट 11 माई है उस जो की तेजस एक्सप्रस में है उसको मैं आपके सामने कैंसल करके दिखाऊंगा और ये भी आपको पता चल जाएगा कि कैंसलेशन चार्ज 3 टायर का कितना है तो अपने अपने टिक्ट को आप देखिये कि यहां पे आप देख पा रहे हैं कि इस में मैंने 3,310 रुपीज पे कर रखे हैं तो यहां पे हम नीचे ऑप्सें से नजराएंगे कैंसल टिकट का उस पे क्लिक करेंगे आप कैंसल टिकट करने से पहले यह कैंसल करने से पहले यह एक बर कन्फरमेशन है और पैसंजर मैं खुद हूँ तो मैं इस पे चेक करूंगा तो इसमें आप अच्छे तरसे चेक कर सकते हैं कि आपके टिकट चार्ज जो टिकट चार्ज और सब कुछ चेक कीजिए उसके बाद कैंसल पर क्लिक कीजिए तो अब देखो आप देख पारें कि कैंसल यह हो चुकी है तो इसमें रिफंड अमाउंट है वो 3085 है और कैंसलेशन चार्ज 190 करके दिखा रहा है तो 190 प्लस जो कन्वेंस फिस होती है वो भी डिडेक्ट होती है तो ऐसे आप एजिली अपनी ट्रेन की टिकट कैंसल कर सकते हैं जो आपकी रिफंड अमाउंट है जैसे 3085 है वो 3-4 दिन में आपके अकाउंट में आ जाएगी इसमें आप देख सकते हैं कि कैंसलेशन चार्ज 190 रूपीज है तो 3-tier का अप्रोक्स 190 लगता है प्लस GST चार्जेज जो लगते हैं कन्वेंस फिस तो यहां पर आप अपना प्रेंट भी ले सकते हैं तो अमीद करता हूंगे ये वीडियो आपको अच्छे लगी होगी यदि अच्छे लगी तो लाइक क अबस्क्राइब करें